Bharatiya Janata Party, R S S, J D U के कार्यकर्ता सड़कों पर रहे, आम लोगों ने मानव श्रृंखला का बहिष्कार किया है। जब आदमी पानी में डूब रहा होता है, बिहार सैलाब में डूब रहा होता है, तो राहत सामग्री के लिए आपके पास एक हेलीकॉप्टर नहीं होता है। सड़कों पे कर्मचारी, अधिकारी, पदाधिकारी और शिक्षकों के अलावा आम नागरिक नदारत रहे।
नमस्कार, स्वागत है आपका bharat live में। इस वक्त हमारे साथ कांग्रेस के प्रवक्ता राजेश राठौर जी हैं, उनसे हम कुछ मुद्दों पर बात करेंगे। जैसा कि आज उन्नीस जनवरी का दिन है और आज के दिन नीतीश कुमार के द्वारा मानव श्रृंखला बनाई गई थी, तो सर सबसे पहला सवाल तो मेरा ये रहेगा, मानव श्रृंखला आपके नज़र में क्या फेल हुआ या पास हुआ?
देखिए, पहले से ही कह रहे थे कि मुख्यमंत्री का दिखावा है, ढकोसला है, सरकारी तंत्र का दुरुपयोग है, लेकिन इसके बावजूद हमें लग रहा था कि हो सकता है कुछ लोग सड़कों पे दिखेंगे, लेकिन सड़कों पे कर्मचारी, अधिकारी, पदाधिकारी और शिक्षकों के अलावा आम नागरिक नदारत रहे। भारतीय जनता पार्टी, आर एस एस, J D U के कार्यकर्ता सड़कों पर रहे, आम लोगों ने मानव श्रृंखला का बहिष्कार किया है। लेकिन इसका ये मतलब ये नहीं है कि जल जीवन हरियाली लोगों के जीवन में नहीं होना चाहिए। ये मुख्य बातें हैं हर मानव के लिए कि जल जीवन हरियाली हो चुकी, पर्यावरण प्रथम चीज़ है, सांस पहले ली जाती है। लेकिन बिहार के लोग तो प्रबुद्ध हैं, चाणक्य की धरती है, सम्राट अशोक की धरती है, बुद्ध की धरती है। ऐसे जगहों के लोग खुद बुद्धिजीवी हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि बाल विवाह, शराबबंदी, नीतीश कुमार का दिखावा रहा, ये सफल नहीं रहा। शराबबंदी के भी हम पक्ष में हैं, बाल विवाह रोके, दहेज प्रथा रोके, इसके भी पक्ष में है। तो इसके लिए सामाजिक अवेयरनेस की आवश्यकता है, न कि उसके लिए ढकोसलेपन की आवश्यकता है। तो दो में जो ढकोसलापन दिखा चुके थे, इसलिए आम लोगों ने नीतीश कुमार के जल जीवन हरियाली पे ढकोसले मानव श्रृंखला को लोगों ने बहिष्कार किया है, त्याग किया है। इसीलिए अब देखे होइएगा कि सड़कों पे लोग नहीं थे, आकाश में इनके हेलीकॉप्टर दस बारह उड़ रहे थे। गजब है मुख्यमंत्री जी, नमस्कार करते हैं हम आपको। जब आदमी पानी में डूब रहा होता है, बिहार सैलाब में डूब रहा होता है, तो राहत सामग्री के लिए आपके पास एक हेलीकॉप्टर नहीं होता है। एक होता भी है तो आपके हवाई सर्वेक्षण के लिए, और मानव श्रृंखला को फोटो खींचने के लिए, अपने चेहरा चमकाने के लिए बारह बारह हेलीकॉप्टर आप बिहार में घुमा रहे हैं। शर्म आनी चाहिए आपको कि आपके उप मुख्यमंत्री डूब रहे थे अपने ही घर में, उसको भी हेलीकॉप्टर से देख लेते।
जी सर, जैसे कि कांग्रेस के भी कुछ नेता हैं जिन्होंने पहले भी बयानबाजी इसमें की है कि जल जीवन हरियाली को लेकर इसमें भेदभाव नहीं होना चाहिए और सपोर्ट करना चाहिए सभी को, क्या लगता है आपको?
मैं भी कहा, प्रारंभ में ही कहा, रोज बोलते आ रहा हूँ कि जल जीवन हरियाली मानव का मूल रूप है, लेकिन इसके लिए ढकोसलेपन की आवश्यकता है नहीं, इसके लिए अवेयरनेस की आवश्यकता है। जितने लोग अधिकारी, पदाधिकारी, कर्मचारी और शिक्षकों, छोटे छोटे बच्चों को जबरन सड़कों पे खड़ा कर दिया मुख्यमंत्री जी, धन और बल और पावर के इस्तेमाल करके, अगर उतने पौधे लगवा दिए होते तो पर्यावरण ठीक हो गया होता। पटना शहर में मुख्यमंत्री जी को आपके माध्यम से हम संदेश भेजना चाहते हैं कि मुख्यमंत्री जी बताइए कि सिर्फ पटना में कितने ऐसे तालाब हैं जिसपे सरकारी भवन बन गए हैं। क्या आप पर्यावरण को ठीक करने के लिए उन सरकारी भवनों को आप गिराएंगे, तोड़वाएंगे? वह पोखर क्या पुराने मूल रूप में आ जाएगा? तो अच्छी बात है। क्या आप जितनी नदियां हैं उसको नदियों से नदियों आप जोड़ेंगे? क्या आप नहर की उगाही करेंगे, काते काते पौधा लगवाएंगे जो संजय गांधी किया करते थे? सड़कों के किनारे पौध वृक्षारोपण आप करेंगे? आप तो करेंगे नहीं, तो संजय गांधी किए थे। आप देखे होइएगा कि सड़कों के किनारे बड़ा बड़ा पेड़ है जिससे पर्यावरण बेहतर है, वो तो नीतीश कुमार जी का then है, तब संजय गांधी जी का then है, तब कांग्रेस का then है, तब दिखावा तो संजय गांधी नहीं किए थे। राजीव गांधी जी भी दिखावा नहीं किए, इंदिरा गांधी जी भी दिखावा नहीं की, नहीं कहा कि आप श्रृंखला में खड़ा हो जाए। उन्होंने जो सरकार का वैसा जमीन जो आ, कहीं उसका हम लोग उपयोग नहीं कर रहे थे, तो सड़कों के किनारे रोक दिया गया ताकि लोग चले तो ठंडी ठंडी हवा मिले, अच्छा पर्यावरण मिले, गाड़ी भी चले तो ठंडे ठंडे चल जाए। नदियों के किनारे, बांध के किनारे, आप बताइए ना मुख्यमंत्री जी का कोई ऐसा इलाका जहां ये वृक्षारोपण क्यों करते हैं, अपने घर में शिफ्ट कर लेते हैं, उनके घर में तो इतना अच्छा पर्यावरण है। आप अपने लिए मत जिए, आप जिए, आप मुख्यमंत्री बने हैं बिहार के लिए पंद्रह साल से, तो आप अपने लिए जी ही रहे हैं। कुछ दिन तो आप जनता के लिए जिए, कुछ दिन तो जनता के लिए कीजिए। आप बताइए ना, प्रधानमंत्री जी को उनकी सराहना की है, लेकिन मुख्यमंत्री जी बता दीजिए कि आप कितने वृक्षारोपण किए, कितने नए कुआं खुदवाए, कितने नए पोखर उड़ाही करवाए, कितने नए पोखर खुदवाए। तो ये किए नहीं। इनका था कि चल चलंती का बेड़ा है, तो मेरा चेहरा एक बार और विश्व और देश के पटल पे आ जाए। इसलिए आप देखिएगा कि बाढ़ में जब आदमी डूब रहा था तो कोई हेलीकॉप्टर राहत सामग्री लेकर नहीं घूम रहा था, और आज जब इनका मानव श्रृंखला बन रहा था तो हेलीकॉप्टर से फोटो खींच रहे थे ताकि लोग बुझे कि फोटो कितना अच्छा रहा। तो फोटो किसका खींचिएगा? सड़क पर लोग रहेगा तब ना, सड़क पर तो लोग ही नहीं था। सरकारी अधिकारी का उसकी जांच कराइए ना तो पता चल जाएगा कि सड़कों पे जो मानव कतार था उसमें कौन थे। सिर्फ आपको सरकारी अधिकारी, पदाधिकारी, कर्मचारी छोड़ के आपको कोई नहीं दिखाई देगा।
स्कूली बच्चे साथ।
स्कूल बच्चे को जबरन, स्कूल बच्चों थे, मैंने कहा कि स्कूल बच्चे को भी आप संडे को नहीं बख्शे हैं, उस बच्चे को जितना आप सड़क पे खड़ा कर दिए हैं उसको पता भी नहीं था हम खड़े क्यों हैं।
जी
उससे अच्छा होता कि जो बच्चे समझने लायक हैं उनको पर्यावरण पे पढ़ाई करवाइए, पर्यावरण का एक सब्जेक्ट चलाइए, पर्यावरण का एक क्लास हो, उसका एक बुक हो, ताकि आने वाले समय में उसको पर्यावरण का महत्व समझ में आए। बनिस्बत कि आप ज़बरदस्ती खड़ा कर दिए हैं, उसको पता पता नहीं पर्यावरण क्या है, पता है सब खड़ा है तो हम भी खड़े हैं। तो लगा कि मुख्यमंत्री अपने पद का दुरुपयोग करके जबरन वैसे लोगों को भी सड़कों पे खड़ा कर दिए जो पर्यावरण का मतलब ही नहीं समझते, क्योंकि वो अबोध हैं और सरकारी कर्मचारी डर से खड़े थे। इसका मतलब समाज के लोगों ने बहिष्कार इसलिए किया कि मुख्यमंत्री के ढकोसलेपन से बचा है। लेकिन वो भी समझते हैं कि जल जीवन हरियाली अच्छी बात है, लेकिन मुख्यमंत्री सिर्फ करना नहीं चाहते, सिर्फ कहना चाहते हैं। तो उनके कहने पे लोग चलने वाले नहीं, कुछ करेंगे तो आगे बढ़ेंगे।
आ, सर, आर जे डी के भी चार नेता जो हैं आज मानव कतार में खड़े हुए थे, तो उनके खिलाफ क्या कोई कार्रवाई की जाएगी?
देखिए, इस पे आर जे डी के लोग ज़्यादा बताएंगे बेहतर कि जो मानव कतार में खड़े थे उस पे क्या कार्रवाई होगी। लेकिन चुनाव इसी साल है, कई लोगों के अपने सीट पे खतरा, कई लोगों की जनता की नाराज़गी से बचने के लिए नए नए जगह तलाश रहे हैं कि इधर गलत है तो उधर सही हो जाएगा, इधर रहेंगे तो टिकट नहीं मिलेगा, उधर जाएंगे तो टिकट मिलेगा। तो एक चुनावी साल होने के कई मतलब भी निकाले जाएंगे जी। कोई आप कभी देखिएगा उधर के कोई साथी इधर आ रहे हैं तो संभावनाएं देख रहे हैं, इधर से उधर जा रहे हैं तो संभावनाएं देख रहे हैं, जिधर संभावनाएं नहीं दिखाई देता है उसको छोड़ के दूसरा संभावनाएं के लिए लोग जाता है। तो संभावनाएं मतलब जीत नहीं, संभावना का मतलब टिकट भी होता है।
हाँ, तो ये हमारे साथ है अभी कांग्रेस के प्रवक्ता राजेश राठौर जी, जिन्होंने अब बहुत ही बेबाकी से सभी सवालों के जवाब दिए हैं। बाकी खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ bharat live के साथ, क्योंकि खबरों का सिलसिला कभी नहीं थमता। धन्यवाद।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह बिहार के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई।